जैसा कि आप लोग टाइटल देख रहे हैं कि UPSC ने जारी किया पीसीएस मुख्य परीक्षा का नया पाठ्यक्रम। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि तीन मार्च को आई थी पीसीएस के एक सौ तिहत्तर पदों की भर्ती। तो सबसे पहले देखते हैं कि क्या खबर है UPSC के नए सिलेबस को लेकर के मेंस के एग्जाम के लिए। तो साथियों देखते हैं कि लिखा गया है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस मुख्य परीक्षा का नया पाठ्यक्रम जारी कर दिया है। अब मुख्य परीक्षा में विषय की अनिवार्यता खत्म हो गई है। उसके स्थान पर उत्तर प्रदेश विशेष के दो प्रश्न पत्र होंगे, यानी उत्तर प्रदेश को लेकर के दो विशेष प्रश्न पत्र होंगे। अभ्यर्थियों की मांग पर ऐसा बदलाव किया गया है। इस बदलाव में मानविकी विषयों के अभ्यर्थियों को फायदा होगा, स्केलिंग की जरूरत नहीं होगी और विज्ञान वर्ग वालों को ज़्यादा नंबर देने का विवाद भी खत्म हो गया है। इस बदलाव से दूसरे राज्यों के अभ्यर्थी कम आएँगे, लेकिन इससे उन अभ्यर्थियों को परेशानी होगी जो संघ जो संघ लोक सेवा आयोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं। उनको पीसीएस परीक्षा देने के लिए उत्तर प्रदेश विशेष अलग से पढ़ना होगा। UPSC ने पीसीएस के एक सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती का विज्ञापन तीन मार्च को जारी किया था। तीन अंक ओ, तीन अप्रैल तक पंजीकरण और फीस जमा होंगे। छः अप्रैल तक अंतिम रूप से आवेदन जमा होगा। मुख्य परीक्षा का पाठ्यक्रम जारी नहीं किया गया है, तो ये ध्यान रखेंगे कि जो मुख्य परीक्षा है उसका पाठ्यक्रम अभी तक जारी नहीं किया गया है। आगे देखेंगे, अब आयोग की वेबसाइट पर पाठ्यक्रम जारी किया गया। मुख्य परीक्षा संभवतः तेईस सितंबर को संभावित है, ध्यान रखेंगे तेईस सितंबर। प्रत्येक अभ्यर्थी को आठ प्रश्न पत्र हल करने होंगे और प्रश्न पत्र पंद्रह सौ अंकों का होगा। तो जो है आठ प्रश्न पत्र हल कर, आठ प्रश्न हल करने हैं और पंद्रह सौ अंक होंगे, ध्यान रखेंगे। सामान्य हिंदी और दूसरा निबंध का डेढ़ डेढ़ सौ अंकों का, डेढ़ डेढ़ सौ अंकों का होगा। इस, इसके बाद दो सौ अंकों के सामान्य अध्ययन के छः प्रश्न होंगे। सामान्य अध्ययन के पहले ध्यान देखेंगे, सामान्य अध्ययन के पहले प्रश्न पत्र में इतिहास, दूसरे में राजनीति शास्त्र, तीसरे में अर्थशास्त्र, चौथे में अर्थशास्त्र, भूगोल, कृषि, पर्यावरण और चौथे में नीति शास्त्र, लोक प्रशासन, शासन व्यवस्था, अभिव्यक्ति से प्रश्न पूछे जाएँगे। अब उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश विशेष, ये विशेष ध्यान रखना, जो नई चीज जोड़ी गई उत्तर प्रदेश विशेष से प्रश्न पूछे जाएँगे, यानी प्रश्न होंगे। इसके सफ, इसमें सफल होने के बाद सौ अंकों का इंटरव्यू होगा। तो साथियों और भी कुछ देख लेते हैं। पाठ्यक्रम में ये है नया, जो नई चीज़ें नए पाठ्यक्रम में UPSC मेंस के एग्ज़ाम में आई हैं। सामान्य अध्ययन पाँच, उत्तर प्रदेश का इतिहास, सभ्यता, संस्कृत, प्राचीन नगर, वास्तुकला, अभिलेखागार, पुरातत्व। स्वतंत्रता संग्राम में अठारह सौ सत्तावन से पहले और बाद में यूपी का योगदान और स्वतंत्रता सेनानियों का व्यक्तित्व। सामाजिक संरचना, त्योहार, मेले, लोक नृत्य, भाषा, पर्यटन आदि। राज्य व्यवस्था, लोक सेवाएँ, शहरी एवं पंचायती राज, भूमि सुधार सुरक्षा, भूमि सुधार, सुरक्षा, कानून व्यवस्था, चिकित्सा, शिक्षा, रोज़गार आदि योजनाएँ हैं। और देखेंगे सामान्य अध्ययन छः में क्या पूछा जाएगा, उत्तर प्रदेश का आर्थिक परिदृश्य, व्यवहार, वाणिज्य एवं उद्योग, निवेश को प्रोत्साहन आदि, लोक कल्याणकारी योजनाएँ, आर्थिक सुधार, नवीनीकरण योजना, जनगणना, कृषि का व्यवसायीकरण एवं फ़सलों का उत्पादन, कृषि की समस्याएँ, मत्स्य मत्स्य, उद्यान, सिंचाई, बागवानी आदि, भौगोलिक स्थितियाँ, प्राकृतिक संसाधन, वन्य जीव जीव अभ्यारण्य, परिवहन, पर्यावरण पर्यावरण, प्रदूषण, विज्ञान और तकनीकी। तो साथियों, ये UPSC ने जारी कर दिया है मुख्य परीक्षा का नया पाठ्यक्रम। सभी अभ्यर्थियों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और होली की हार्दिक भी शुभकामनाएँ। और अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल से हमारे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें। ऐसी ही जानकारी हम आपको भविष्य में उपलब्ध कराते रहेंगे। Have a nice day.